हाई एवरिबन आईगी आज की इस वीडियो में हम भी हार बॉर्ड दोहजरताइस इंटर्मीडियट एक्जाम्स यानि की आईएसी एक्जाम्स का फीजिक्स सब्जेक्ट का अंसर की आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ठीक है तो वीडियो के साथ लगने वाले बलो को नियंतृत करने वाले नियम को किया करा जाता है तो दो आबेस बलो को पर नियम को का जाता है कुलाउम का नियम का जाता है यानि ऑप्सन नमर डिसकर राइट अंसर हो जाएगा ठीक है चलिए देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट है बिंदू आवेश के कारण आर दूरी पर बिद्यूत विभब का मान क्या होगा तो यह होगा तिरिज्या के दूरी कैंट और D की किया होगा दूरी के ब्यूत का मान पाती यानि वसक्ट नमबर विसका राइट अंसर होजाएगा ठीक है नेक्स्ट है किसी चालक के संबहन वैग भी इधी तथा अरोपित विद्यूत चेथर शेतर ए के बीच संबंद क्या होगा तो इसका राइटान्स हो जाएगा आपका ओप्सन नंबर A B D प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा E हो जाएगा ठीक है यानि B D समान पाती E हो जाएगा ठीक है चलिए दिखते हैं next question ओके next question है 64 समरूप बुंदे जिन में परतिय की धारिता पांच मैक्रो फेराड हैं मिलकर एक बड़ा बुंद बनाते हैं बड़े बुंद की धारिता क्या होगी तो इसका राइटान्स हो जाएगा अब कॉप्सन नंबर D 20 मैक्रो फेराड ठीक है next है बीवप मापी से मुखिता क्या मापा जाता है तो बीववांतर जो है बीवप मापी से मापा जाता है ठीक है next है अगर दो आविसोग बीच की दूरी बढ़ाई जाए तो उनकी बैद्यूत इस्तितीज उर्जा क्या होगी तो यह घट जाएगी क्या होगी घट जाएगी ठीक है next है दो परती रोध आर एवं टू आर को एक बिद्यूत परिपत में श्रेनिकर में जोरा जाता है तो आर तथा टू आर में उत्पन उसमिये उर्जा का अनुपात क्या होगा तो इसका राइट अंस हो जागा एक अनुपात दो यानि आप् वर्तित होती है तो 50 वोल्ट का अउसत वोल्टेज उत्पन होता है कुंडली का स्वोप प्रिरकत्व क्या है तो इसका राइट अंस हो जाएगा बन पॉइंट सिक्स सेवन हेन्री ओके चलिए देखते है नेक्स्ट कोश्चन दूइतियक तरंगिकाओं की अबधारना किसके दूआड़ा दी गई थी तो दूइतियक तरंगिकाओं का जो अबधारना दी गए थी वो हाइंगेस के दूआद दी गए थी हाइगेंस के दूआद दी गए थी ठीक है अब तो दिखिए हम एक्स्प्लेंट ज्यादा नहीं करेंगे कोश्चन को हम पढ़ेंगे और अंसर क करेंगे ठीक है क्योंकि एक्स्प्लेंट करेंगे तो काफी लॉग हो जाएगा ठीक है तो मैं नहीं चाहता हूं कि विडियो डियूरेशन ज्यादा लौंग हो ठीक है तो आप तो एक्जाम्य देकर करके आगे सिर्फ आपको मैच करना है कि कितने कोश्चन आपने सही करके आए हैं ठीक है इसलिए में ज्यादा एक्स्प्लेन नहीं करूंगा कोश्चन को पढ़ूंगा और अंसर पे टिक करूंगा ठीक है चलिए समझते हैं नेक्स्ट है फोटो एलेक्ट्रिक प्रभाव में परकास विद्यूत धारा स्वतंत्र है तो स्वतंत्र है किसे आपतित इस स्पेक्ट्रम के रंगों में किसका अधिक त्रंग देधर होता है तो आप सबको पता है लाल रंग का त्रंग देधर सबसे जादा होता है और बैगनी का सबसे कम होता है ठीक है लेकिन बीचलन जैसे होगा तो बीचलन में जस्ट अपोजिट हो जाएगा बीचलन सबसे जा नुक्लियस में नूकलियस में सब्ताओ नुक्लियस में प्रोटोन प्लस नूक्लियस में होता है और इसके और बेट के चारों ड़ता लगता है इंअसर हो दिखाता हूं केबल धारिता युक्त प्रतियवर्ती धारा पड़िपत में धारा एबम बोलता की विच कलांतर क्या होगा तो यह हो जागा आपका 90 डिग्री ठीक है नेक्स्ट है निम लिखित में से किस वधित चुमक्यव विकरण का तरंग दिधर न्यून्तम है तो गामा किरने का तरंग दिधरिय rocky ठीक है नेक्स्ट है पार्थिव दूरदर्सी द्वारा बना अंतिम पर्तिविम होता है काल्पिनिक एबम बस तू क्या पेक्छा उल्टा ओके यानि ऑप्सन नमबर ए इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है किसी एक उच्छाई ट्रांस्फर्मर से द्वीतियक कुंडली में धारा का मान प्रात्मिक कुंडली की तुनना में होता है । कि एक स्क्रिणे तो एक स्क्रिणे विद्युत्चुंब के तरंगे क्या कि दुख्य के तरंग यह किसी माध्यम से निरबात में संपुल्ण आंत्रिक प्रावरतन के लिए कांतिक कौन-30 डिग्री हो तो माध्य में प्रकास कभी होगा इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट है एक रेडियो समस्थानिक टू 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 टेन बी आई की अर्ध आयू पांच दिन है ठीक है बीज दिन के बाद के लिए नाभिकों का अभी घटित अंस क्या होगा तो इसका राइट अंसर हो जाएगा आपका आपसन नंबर बी इसका राइट अंसर हो जाएगा बनपटब फूर ठीक है नेक्स्ट दो आबेसों के बीच बिद्युत बल एवम गुरुत्वी बलों के अन इलेक्ट्रोन है या फिर प्रोट्रोन है यह तो नहीं बोला गया है ना तो यहां पर इसका राइट अंसर जो है अगर इलेक्ट्रोन बोलता तो तब यह हो जाता प्रोट्रोन बोलता था यह हो जाता ओके तो लेकिन यहां कंफ्यूज है यहां पर कोई मतलम नहीं बोला गय तो अंसर इसका यह भी हो सकता है यह भी हो सकता है ठीक है चलिए देखते हैं नेक्स्ट okay दो आवेस Q को मिलाने वाली रेखा की एख एक आवेस Q रखा जाए तो अब इसो के इस वियावस्था में संतुलन के लिए Q कमान होगा तो मैनस Q बटा 4 होगा क्या होगा मैनस Q बटा 4 ठीक है नेक्स्ट बीद्यूत ये दुवी धुरूब आगोर्ण P भेक्टर एवं बीद्यूत छेत रिकिति ब्रिता E भेक्टर के बीच कौन कमान कितना होगा दुवी धुरूब इस्थिर साम में अवस्था इस्थित में रहे ठीक है तो इसका आई टंसर जागा 90 डिग्री यानि पाई बाई बाई 2 नेक्स्ट है निमलिखित में से भाउतिक रासी कौन है तो आपका विद्यूत्ति ब्रिता जो है ये भाउतिक रासी है बाकी सभी के सभी तीनों अदिस रासी है ठीक है ये जो है सदिस रासी है भाउतिक रासी में सदिस रासी जो है आपका विद्यूत्ति ब्रिता है बाकी दिये तीनों जो है अधिसरा सिकन्त गताते हैं ठीक है नेक्स्ट दो तरंगों बाई बाई वन इक्वल टू फोर साइन ओमेगा टी एबं बाई टू इक्वल टू थ्री कोस ओमेगा टी से उत्पन बियती करन के आयाम का महत्ता मन क्या होगा पांच हो जाएगा औपसन नमबर भी ठीक है नेक्स्ट परिनालिका में चुमखकी एक उरजा घनतम का सुत्र क्या हो जाएगा बी डी टू अपोन बी पापावर टू अपोन टू मियू नोट ओक्या ओपसन नमबर ए इसका राइट अंसर हो जाएगा ओपसन नमबर ए ठीक है जब परकास श्रोत और परदे के बीच की दूरी बढ़ा दिया जाए तो फिरिंज की चौडाई क्या होगी बढ़ जाएगी तो गामा के ने की बेधन चमता सबसे ज़ादा होती है next है टीवी परशारण के लिए अवरती प्रास का उप्योग होता है 30 मेगा हर्ज से 3000 मेगा हर्ज तो 300 मेगा हर्ज यानि option number C इसका क्या हो जाएगा राइस्ट एंसर हो जाएगा 30 मेगा हर्ज से 300 मेगा हर्ज ठीक है नेक्स्ट किसी भी प्रिजमी की बर्ण भी छेपन छमता निर्भर करती है तो प्रिजमी के कोन पर किस पर निर्भर करेगी प्रिजमी के कोन पर ठीक है नेक्स्ट है लेजर किरिया के लिए आवस्याख है लेजर किरिया के लिए सैंख्या परिवर्तन आवस्याख है ठ है प्रकास अनुपरुस्त त्रंग है क्योंकि यह परदरशित करता है धुरूबन को और तो होगी और एक बन फंटेटPodete में धारा के मूल माधिभगः का मान्च्ळा होगा तो इसका राइट अंसर आपको । रूट तो ँम प्रशोलब करोहों गए खौरी प्रति शुट टू आएगा ठ्रति रूट तु यानि में घुत था का रूट टू आयाओ ऑर डिल करोगी आप परीमेकरन को यह आजागा 60 रूट 2 अपूं टू तो इस परकार इसे काट उगे तो ठीट रूट 2 आजाएगा ठीक है तो इस परकार option में अगर यह देदेता अब का 60 अपूं रूट 2 तब यह भी सही हो जाता तो लेकिन परीमेकरन करने अप्सन नमबर डी अंडर रूट र स्कॉर पलस ओमेगा इंटू एल स्कॉर ठीक है नेक्स्ट है एक बितिय धारा बाही लूप की त्रिजिया दूगनी तथा धारा धारा आधी करती जाए तो इसका चुम्बह के अगुर्ण हो जाएगा दूगना हो जाएगा क्या हो पांच हेन्री है इससे बहती धारा दो दो एंपियर पर तीस सेकंड की दर से बढ़ रही है तो चोक कुंडली का प्रेरित विद्धू बहागबल क्या होगा तो मैनस दस बोल्ट होगा क्या होगा मैनस दस बोल्ट नेक्स्ट कोशन है पिर्थवी का चुम्बह की वे दिद्ध यह तरंग रेकें चुंबह क्यें तरंग के बीच कलांतर होता है शुनी होता है क्या होता है और प्प्रेंट फोल्ट होगा पांच होगा मैनस दो बॉइन फॉइंट पंच थीह के दिन करता के कारण तीवंडिटाब रिवर्तन होता है किस को पर्योकत क्या जाता है कि सब्सक्राइब को दिखाया गया गए तरह निकला होता है तो यह अब बनियास नहीं प्रमित दिखाया गया ठीक है ऐसे होना चाहिए इसको ठीक है तो डायूड होगा ठीक है मिस्त वासा हुआ है ठीक है नेक्स्ट है ट्रांजिस्टर के परवर्धन गुनांग की काई क्या है तो इसमें से कोई नहीं इसका लिखित में कौन सा तर्क द्वारा सर्वजनिक तर्क द्वार है तो यह जो है आपका है आपका क्या एन एंडी एन एंडी गेट ठीक है अप्सन नमबर डी नेक्स्ट है यू एच एफ आबिरती की तरंगे प्राया कैसे संचारित होती है तो यह अंत्रिक्ष तरंगे द्व विवर्तन प्रिज्मों की चौड़ाई ब्यात्तिकरन फ्रिंजों के समान नहीं होती है ठीक है अप्सन नमर भी इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट है प्रकास वर्स कमान कितना होता है नाइन पॉइंट फोर सिक्स इंटु टेन टू दी पावर 15 मीटर होता है ठीक है अगर यह किलो मीटर में बोलता है तो क्या हो जाता है नैन पॉइंट फोर सिक्स इंटू टेन तूथ पावर 12 यह बला हो जाता है लेकिन सारे के सारे मीटर में दिए उए है तो मीटर में ही आपको अंसर देना है यानि अप्सिंड नमढ़े इसका राइट अंसर हो होता है क्या होता है रिनात्माक होता है ठीक है युष्ट्रमान उपाती हो जाएगा बन आपन भी में के यह प्राबयुत का एक एस्टितिक युगती एब है जिसके दौर उत्पन होता है केबल उच उत्पन होता है क्या है केबल उच बोल्टेज जो है संद्धारित्र पर कूल क्या होता है तो इसका right answer हो जाएगा इसका right answer क्या होना चाहिए इसका right answer इसका right we can कि अंदरल की घती क्या होती है अब मंदित होती है बाइयू इन्पायू इस्थित इकाई धन आवेस्थ से निकलने वाली संपुर्ण विद्योत फुलक्स का मान होता है क्या होता है इनोट-एननस-वन यहांने कि पर इनोट इस्थित अब लिग सकते हो ठीक नेक्स्ट है परती इकाई आवेस्ट पर लगने वाले बल को क्या काते हैं विद्यूत छेत्रे काते हैं एलेक्ट्रिक फिल्ड ठीक है विद्यूत छेत्रे काते हैं ठीक है नेक्स्ट है नेक्स्ट आपका क्या है आवेस्ट का परिमानी करन दरसाता है कि एक आवेस्ट को कभी कभी नष्ट नहीं क्या जा सकता है क्यूंकि कि आधे एक उठ्जा है उठ्जा नकेल एक लोग चुम्बक के पदार्थ है निकल क्या है एक लोग चुम्बक के पदार्थ है ठीक है नेक्स्ट है एक उभ्योतल लेंस परती एक तल की बक्रता तरिया बीस सेंटीमीटर तथा लेंस के होता होती रासिस रहेगी को मंद करना को मंद करना मंद मांटर करने का armor करना होता है तो परकार की लिए अशुद तत्व के रुप में पर्योग क्या जाता है बॉरोन का जिसका बॉरोन का यानि की बी जिसका सिंबोल बी होता है ठीक है तो सब्जेक्टिब कोउचन यहां पहले कोशन पूछा गया है ठीक है तो इसका किए तो आपके लिए मैं ज़्यादा समय नहीं लेना चाहता हूं बट आप कोश्चन देख लिए किस टाइब कोश्चन पूछे जाते हैं ठीक है अगर आप आप नेक्स्ट एक्जाम में देख रहे हैं जो कि अगले साल देंगे तो आप देख सकते हैं किस तरह के कोश्चन पूछ कर देना ठीक है तो आज के लिए तना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ सो थाइंक्यों